हेलो फ्रेंड्स वागत है अप सबका मेरे यूट्योब चैनल जिसका नाम है दिकास 318 तो फ्रेंड्स कभी-कभी क्या होता है कि जब हम यूट्यूब पर अपनी कोई बी वीडियो अप्लोड करते हैं तो वीडियो का प्लोड करने के यह था वो हमने एड़ नहीं किया उसके अंदर तो हम काफी जादा परिशान हो जाते हैं और सोचने लगते हैं कि मैंने तो यूट्यूब वीडियो जो है वह अप्लोड कर दी है अब मैं इसमें एड़िट कैसे करूं तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको यहीं सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन बैल को भी ओन कर लें तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने लेप्टोप की स्क्रीन के उपर इसमें मैंने क्रॉम ब्राउजर ओपन किया है आपको भी से ओपन कर लेना और यहां आपको टाइप करना है www.youtube.com और उसके बाद एंटर कर देना है और आपको अपने चैनल के अंदर login कर लेना है मैं लोग एन किया हुआ है उसके बाद आपको right corner में यहां पे क्लिक करना है और your channel के अंदर जाना है उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है करेंगे तो आपका यूट्यूब क्रेटर स्टूडियो का डैश्बोर्ड आपके सामने ओपन हो जाएगा यह ओपन हो गया सारी चीजे लेफ्ट साइड में देख सकते हैं आपको काफी सारे ऑप्षिन मिलेंगे यहाँ पर आपको सेकेंड सकते हैं यह तो आपको पताई होगा यहां से वीडियो के जो टाइटल डिस्क्रिप्शन और नीचे यहां पर टैक्स हैं इनमें आप एडिट कर सकते हैं यहां से तो हमें वीडियो के अंदर एडिट करना है तो उसके लिए हमें क्या करना है यहां पर यहां पर यहां पर य आपने कुछ इस तरीके की विंडो ओपन हो जाएगी यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारी चीजे देखने को मिलती है जैसे यहाँ पर वीडियो तो यह है वीडियो का यह यह music का section है यहाँ पर यह बलर का option है और यहाँ पर एंड स्क्रीन भी लगा सकते हैं तो mainly जो एडिटर में आपको अपनी वीडियो में जो एडिट करना है उसके लिए आपको यह तीन function में होते हैं तो मैं इसमें सबसे पहले आपको ट्रिम करना सिखा देता हूं कि आप ट्रि कर जो होती है ठीक है यांछी 16 मिर्थ यहाँ पर आगे हमें ठीक है तो इससे वापिस लयाथा है तो ट्रिम करने के लिए आपको इस ट्रिम के उपर क्लिक करना है मैं इसको पकड़के आप जितना कर ना चाते है उतना ट्रिम कर सकते हैं ठीक है जैसे यहां तक ट्रिम कर लिया और आप चाहते हैं मैं काफ़ सारे ट्रिम कर दूँ एक साथ तो उसके लिए आपको फिर अगला जो ट्रिम करना है जैसे यहां पर मैंने करजर क्लिक करा और उसके बाद यहां पर यहां पर इस प्लेट का ऑप् से खतम हो में यहां से स्टार्ट होगी इसी तरीके से ये एपो ही चरे मैं उसले दिच tecnologia आएक चले आ यहाँ पे आपको ये स्क्रीन पर इसमें जूम इन जूम आउट कर सकते हम जैसे इस Biz पकड़े एक करेंगे में तो यह आप्देख सकते हैं इस spot हो गया यह जुम इन जूम आउट हो गया जूम इन जूम-आउट कर सकते हम इसे अपनी वीडियो हो ठीक है उसके बाद यह तो हो गया ट्रिम का तो समझ आ गया होगा आपको अच्छे से उसके बाद यहां पर ओडियो का option है music हम इसमें कोई भी music एड करना चाहते हैं तो यहां पर हमें यह क्लिक करना है प्लस के उपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे सामने ओपन हो गया फ्री म्यूजिक और यहां पर अगर हमने कोई बना रखा है तो यहां पर शो हो जाएगा यहां पर फ्री यहीं बिर फकूट्र के यूट्रियो मिल जाते हम्ट को सबसे बीजाते हैं आप कोई सबी विजूदस के कोटिंग अपने साहल बनाट्र सकते हैं यहां पर कौन सा क्लाल डेता है यहां काम से अधेलिजिक आभ देख सकते हैं और यहां से add कर सकते हैं add करने के लिए आपको add पर क्लिक करना है यह आप देख सकते हैं नीचे music लग गया अब आपको जितने portion तक रखना है वहां तक आप ले जा सकते हैं इसको easily से जैसे मैं इतने portion पर रखना चाहता हूं उसके बाद को साथ यहां पहें इसमें यह यम्लिकंप लाइसंस इन्फो मिल जाएगा आपको इसका कॉों सा लाइसेंस है के त्र weapon किक कर देंगे इस तरीके के और आप इसे पले करके भी देख सकते हैं यहां से जैसे यह मिंजिक है यहां पे प्मी में यह आप देख सकते हैं, ठीक है यह कुछ इस तरीके से आवाज आ रही है, इसकी आवाज को कम जादा करने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर आपको यह त्री डोट्स दिखाई दे रहे हैं, इसके उपर क्लिक करना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, कीबोर्ड शोट increase और decrease कर सकते हैं अगर आपको decrease करने तो आपको down arrow दबाना पड़ेगा तो इसके लिए हमें क्या करना होगा down arrow दबाना होगा और यह वली जो sound है वो कम होती चली जाएगी इस तरीके से आप इसके वोल्यूम को adjust कर सकते हैं अपनी वीडियो के इसमें किस तरीके से add करना आपको समझ में आ गया होगा उसका वोल्यूम कैसे adjust करना यह भी समझ में आ गया होगा उसके बाद इसमें बलर का option आता है यहां पर देख सकते हैं पर click करेंगे यहां पर दो तरीके के बलर आपको मिल जाएंगे face blur और custom blur पर जैसे ही कि करेंगे तो आपके सामने यह face आ गया कि आप यहां पर blur करना चाहते हैं तो मैं से select कर लेता हूं यह तो all और यहां पर track object है और fix blur position है यह तो आपको शेप होगे कि आप कोई भी shape लगा सकते हैं इसके इंदर कहीं पे भी और यहां पर track object का मतलब है कि जैसे आपने face पर कोई blur लगाया तो face जहां-जहां move करेगा जो blur है उसको track करता हुआ उसी के तरह जाता जाएगा जैसे face अगर इधर आ गया तो वह blur भी उसके face के साथ ही यहां पर इधर आ जाएगा तो यहां पर fix blur position का मतलब है कि अगर आपने जैसे यहां पर face है और यहीं पर वह blur आप fix कर देंगे तो जब face इधर जाएगा तो face दिखाई देने लग जाएगा क्योंकि हमने यहां पर उसे fix कर दिया है तो यह इसका मतलब है इस तरीके से आप यह face यहां पर लगा सकते हैं मैंने face blur जैसे यहां पर लगा देता हूं जैसे यह 15 seconds इस तरीके से जैसे और रखनी है वह यहां से select करना है उसकी position नीचे इन में से select कर लेनी है इस तरीके से आप लगा सकते हैं मुझे अभी line नहीं लगानी तो मैं under कर देता हूं सारी चीज़ों को इस तरीके से आप अपनी वीडियो के अंदर किसी भी part को blur कर सकते हैं तो इस तरीके से आप अप अपनी वीडियो YouTube वीडियो का upload करने के बाद अपनी वीडियो के अंदर कुछ भी edit कर सकते हैं और जब यह आप कोई भी setting कर लें उसके बाद आपको इस save पर क्लिक कर देना है तो वह आपकी setting permanent इसमें save हो जाएगी और आपने जो भी इसमें changes किया है वो इसके अंदर apply हो जा सकते हैं तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो से लाइक जरूर करें और जादा से जादा शेयर करें थैंक यू